हेलो व्योवाइज वेल्कम बैक टो आज चैनल रेडी क्रियेशन आज हम फ्रेंड नेक बनाएंगे यह वर्क वाला सूट है तो हम इसमें कोई डिजाइन नहीं आएगा इसमें हम सिंपल ही अपनी बाउंटरी पर स्लाइल लगाते हुए नेक बनाएंगे और आगर आपको मेर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर माई वीडियो आपने मेरे जैनल पर नहीं है तो प्लिस स्क्राइब माई चैनल चलिए शुरू करते हैं यह मैंने सुटकी कटिंग की हुई है मैंने इसका सेंटर कर लिया है और मैंने एक पीस पर मैंने एक फैब्रिक के पीस पर और यह फ्यूजिंग पेपर लगा दिया है फ्यूज पेपर व्यूवर्स आपको बुकरों वाले शौप पे ही मिल जाती है सानी से 15-20 रूपे मीटर आ जाती है यह और यह हमारे पेंटेक्स रिजाइन में या हमारे कढ़ाई वाले नेक में सही तरीके से लग जाती है इसल हमने इसके सेंडर कर लिया है अब हम यह से दूसरी तरफ ने शिलाए लगा लें और हमारे किनारी की कढ़ाई की किनारी किनारी से लेती हुए इसलाए लगा लगा लेंगे कर दो लेंगे कारण ने कार लेंगे कर दो ने यह सिलाए लेंगे तेखे विवेल मैंने इसको फ्यूजिंग पेपर नीचे फिर मैंने ये कपड़े वाली साइड उपर और अपना नेक उपर इसके रखे फिर सिलाइड लगाई है और आप ऐसी ही लगाएं अब हम इसको थोड़ा थोड़ा मार्जन देते हुए कटिंग कर लेंगे मैंने बिल्कुल कढ़ाई के किनारे पर शिलाइड नहीं लगाई है अगर आपको लगाए अगर आपको पूरा ब्रोड नेक चाहिए तो आप सिंगल फूट से इसकी किनारी पर शिलाइड लगा कर इसे पूरा ब्रोड तरीके से बना सकते हैं कि उसमें हमें कुछ नहीं करना उसमें हम सिंगल फूट यूज करते हुए अपनी कढ़ाई की इस किनारी की तरफ सी लाइड लगा लेंगे अब हम थोड़ा थोड़ा मार्जन छोड़ते हुए इसको कट करेंगे अब हम यह हमारी साइड है इसको परड़ते हुए इसको परड़ते हुए अब हम यह हमारी साइड है इसको परड़ते हुए हमें जो सारा एक्स्ट्रा मार्जन है उसको यहां इस साइड में रखते हुए सिलाई लगाएंगे अब है अब है आए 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 मैंने साइलनेक पर शिलाई लगा ली है अब हम इसे पीछे से हम इसको ऐसे थोड़ा थोड़ा फोल्ड कर लेंगे बाद में हम इस पर चुपाई कर देंगे आए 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 कंट वश्म्हें बासंट बीजिए व 지금 सकते हैं अगर आप मेरे वीडियो अच्छे लगे हो तो प्लीज लाइक मैं वीडियो नहीं है तो प्लीज सीश्क्राइब माइचैनल डू सपोर्ट मेइटांक फो वाचिंग